वेलकम फैंस हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से सवागत है इस वीडियो में हम सीखेंगे कि बैंक में आधार कार्ड लिंक है या नहीं इस वीडियो को लास तक देखते हुए आधार कार्ड एक यूनिक आईडी होता है और इसे KYC के तोर पर यूज किया जाता है में Google open कर लेना है Chrome simply उसमें टाइप कर देना है UIDAI मतलब आधार कार्ड की वेबसाइट simply उस पर स्लैट कर देना है पहले नमबर पर जो आया उसको स्लैट कर दिया जैसे हम स्लैट कर देते हैं तो इस प्रकास से इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है यह हमारा इसका फर्ष्ट पेज है मतलब फ्रंट पेज है आधार कार्ड की वेबसाइट का सिंपली आप त्री डोट देख रहे हैं इसमें एक Option है Check Adhaar Bank Linking Statistics इससी पर स्लैट कर देना है जैसे हम स्लैट कर देटो इस परकास से पेज हुल जाता है इसमें आपको बारांक आधार काड का डालना है उसके बाद यह कैप्चर डालना उसके बाद सेंड OTP और स्टिप्ट कर देना है जैसे हम स्टिप्ट कर देता है यह हमने कोड डाल दिया उसके बाद सेंड OTP स्टिप्ट कर दिया स्ट करने के बाद इस परकार से option OTP send to your register mobile number check your mobile मतलब mobile number पर OTP और चैक करना नीचे आंगे नीचे आने के बाद एकुस्व उप्शन हो टीबी डालने को टीबी डालेंगे सब्मिट कर देंगे सब्मिट करने के बाद आपके सामने इस परकार से उप्शन आ जाता है कुछलेशन यूर आधार करड बैंक मैं हाइवे done मतलब जो आपने चेक किया था वो done हो चुका था है सबसे पूल आधार नमबर आता है bank linking status active दिखाता है और bank की date लिंक की date दिखाएगा और bank दिखाएगा इस परकार से आप check कर सकते हैं I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी तो video like जरू कीजिएगा हमारा चनल देखने के लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद दूस्तों